दोस्तों, इस video में हम लोग बात करने वाले हैं how to transfer money from Bajaj EMI card to bank.
ऐसे तो नहीं होता है।
रिसेंटली मुझसे किसी ने पूछा था क्या ये पॉसिबल है, अगर पॉसिबल है तो कैसे कर सकते हैं। तो मुझे भी आइडिया शुरू में नहीं था, फिर मैंने रिसर्च करना स्टार्ट किया। अब यकीन मानिए यूट्यूब पे अगर आप इस टॉपिक को सर्च करते हैं तो आपको बहुत सारे वीडियोस मिल जाएंगे जिसमें काम की एक भी बात नहीं है, बस वो टाइम वेस्टिंग है। तो आफ्टर ऑल मैं आपको एक कंक्लूज़न बता देता हूँ कि भाई डायरेक्टली पॉसिबल नहीं है कि आप Bajaj EMI card के मनी को बैंक में ट्रांसफ़र कर सकते हो, बट एक इनडायरेक्टली मेथड है जो हम लोग इस video में डिस्कस करने वाले हैं
शाबाश बेटा, बहुत।
कि उस इनडायरेक्टली मेथड से आप EMI card के फंड को हार्ड कैश में कन्वर्ट कर सकते हो। तो चलिए जानते हैं कौन सा है वो मेथड, कैसे कर सकते हैं। So hi guys, this is Raj and you are watching Financial Raj. दोस्तों, अगर हम उस इनडायरेक्ट मेथड की बात करते हैं तो मान लो कि किसी को कुछ सामान परचेज़ करना है, मान लो आपके फ्रेंड सर्कल में है या कोई रिलेशनशिप में है, उनको कोई सामान परचेज़ करना है, तो आप उनको बोल सकते हो कि आप क्या करो, आप मुझे हार्ड कैश दे दो और मैं EMI के थ्रू पेमेंट कर दूंगा, वो मेरे ऊपर है। आपको प्रोडक्ट से मतलब है, आप वैसे भी उनको पे कर रहे हो, आप मुझे पे कर दो डायरेक्टली और वो मैं EMI पे पे कर दूंगा, वो मेरे ऊपर डिपेंड करता है। तो इस तरीके से आप अपने EMI fund को अपने, आ, मतलब हार्ड कैश में कन्वर्ट कर सकते हो। ये एक ईजी मेथड है। लेकिन मैं आपको कहना चाहूँगा कि आप उन्हीं प्रोडक्ट को परचेज़ करो जो नो कॉस्ट EMI पे अवेलेबल हो,
अरे कहना क्या चाहते हो?
यानी कि ये नहीं कि एक्स्ट्रा पेमेंट वो लग रहा है, एक्स्ट्रा इंटरेस्ट लग रहा है तो वो आप अपने जेब से भर रहे हो, तो ऐ-, ऐसा मत करना। आप ट्राई करना है कि जो नो कॉस्ट EMI पे अवेलेबल हो वही प्रोडक्ट आप परचेज़ करो। हालांकि बजाज इस चीज़ को इलीगल मानता है कि आप किसी दूसरे के लिए परचेजिंग नहीं कर सकते, बट अगर आपका कोई नोन है तो आप उसके लिए कर सकते हो, there is no any issue for that. अगर आप किसी थर्ड पार्टी के लिए कर रहे हो तो वो थोड़ा प्रॉब्लम कर सकता है, बट जो आपके नोन है उनके लिए आप इजीली कर सकते हो। इसके अलावा और कोई ऑनलाइन मेथड या कोई ऑनलाइन ऐप नहीं है जो Bajaj EMI card को कैश में कन्वर्ट करके आपको दे सके। तो आप ज़्यादा टाइम वेस्ट मत करो इन सब चीज़ों को, अ, सर्च करने के पीछे। अगर आपको फिर भी मेरी बातों पर भाई यकीन नहीं है, ट्रस्ट नहीं है, तो आप मैनुअली खुद भी सर्च कर सकते हो। आप 10-15 वीडियोस देख लोगे यूट्यूब पे, लेकिन सब में लास्ट में यही बताया जाता है कि भाई पॉसिबल नहीं है, पॉसिबल नहीं है, पॉसिबल नहीं है।
लोग कहां से आते हैं ये?
क्योंकि मैं अभी, अ, जब से मेरे नोन ने ये क्वेश्चन पूछा था तब से मैं इस टॉपिक पे रिसर्च कर रहा था एंड मुझे जनरली मेरा बहुत टाइम वेस्ट हुआ और सब में, अ, यही चीज़ें सामने आई, जो कि मुझे पता था कि भाई ऐसा पॉसिबल नहीं हो सकता। जो परचेजिंग के लिए है वो परचेजिंग में ही यूज़ होगा, इनडायरेक्टली मतलब डायरेक्टली आप उस चीज़ को कैश में कन्वर्ट नहीं कर सकते। तो I hope कि आपको ये video पसंद आया होगा और आपका जो डाउट है वो क्लैरिफाई हो गया होगा। तो अगर आपको अच्छा लगा है तो प्लीज़ लाइक करें एंड अगर अभी तक आपने Financial Raj को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें।